Hello everyone, welcome to the study hub. I hope आप सब अच्छे से होंगे। तो हम Indian Geography आपकी स्टार्ट कर चुके हैं। Indian Geography के अंदर एक टॉपिक कंप्लीट हो चुका है, ये जो पॉलिटिकल डिवीजन था, पॉलिटिकल डिवीजन वाला टॉपिक हमने ख़त्म कर लिया है। अब आज का हमारा टॉपिक होगा फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया। तो मैंने आपको बताया था कि फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया के अंदर हमने क्या करना है, जो इंडिया की फिजियोग्राफी है। ओके, तो हमने क्या कहा था, मैंने आपसे ये कहा था भाई दो तरह से हम डिवाइड करते हैं। एक तो हो गया पॉलिटिकल डिवीजन जो हमने खुद बनाई, जिसके अंदर हम फेडरल यूनिट्स के बारे में, बॉर्डर्स के बारे में, स्टेट्स, यूनियन टेरिटरीज के बारे में पढ़ते हैं। ओके, और दूसरा होगा जो नेचुरली क्रिएटेड हैं, जैसे कि कहाँ पे माउंटेन्स हैं, कहाँ पे डेजर्ट है, कहाँ पे प्लेट्यू है, कहाँ पे आइलैंड है। तो ये जो नेचुरली क्रिएटेड डिवीजन्स हैं, इनके बारे में हम पढ़ते हैं फिजियोग्राफी के अंदर। ओके, तो अगर मैं बात करूँ फिजियोग्राफिक डिवीजन्स की, तो इंडिया को कुछ छः हिस्सों में डिवाइड किया जाता है। कुछ बुक सात करती हैं, कुछ बुक पाँच लिखती हैं। ओके, तो ज़्यादातर छः। ओके, अब इसके अंदर इन छः फिजियोग्राफिक डिवीजन्स के अंदर क्या-क्या आएगा। देखो, फिजियोग्राफिक डिवीजन का मतलब समझ रहे हो ना आप, नेचुरली, नेचुरली जब हम इंडिया को देखते हैं तो इंडिया के अंदर क्या-क्या चीज़ें हमें देखने को मिलती है, तो वो क्या-क्या देखने को मिलते हैं, Himalayan Mountain Ranges देखने को मिलती हैं। ओके, और हमें क्या-क्या देखने को मिलते हैं, उसके नीचे आते हैं नॉर्थन प्लेन्स देखने को मिलते हैं। सबसे पहले ऊपर क्या होंगे, Himalayan Mountain Ranges, ये जो ऑरेंज ऑरेंज कलर में आपको दिख रहा है। उसके बाद ये जो ग्रीन ग्रीन कलर में नीचे आएगा, ये आपके नॉर्थन प्लेन्स। उसके बाद आपका desert, the great desert Rajasthan, ये ऊपर गुजरात से लगता हुआ एरिया, राजस्थान में लगता हुआ एरिया, ये वाला। उसके बाद पेनिनसुलर प्लेट्यू, ये वाला जिसके तीनों तरफ ये जो समंदर है, ये वाला area. Okay, this is peninsular plateau, ये आएगा। उसके बाद कोस्टल प्लेन्स, इसी के साथ लगते हुए ये जो कोस्ट के साथ लगते हुए हमारे प्लेन्स हैं, ये वाले, ओके, ये प्लेन। और उसके बाद आपके आइलैंड्स, जिसमें आपका Andaman and Nicobar island groups हैं, आपके लक्षद्वीप आइलैंड ग्रुप्स हैं, इनके बारे में पढ़ेंगे। ओके, तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर थोड़ा सा आपको और क्लियर हो जाएगा। ये जो ब्राउन ब्राउन कलर में आपको दिखाई दे रहा है, ये क्या है आपका, ये आपकी हिमालयाज। ओके, जो कहाँ है, यहाँ पर, यहाँ से लेकर जस्ट अ सेकंड, यहाँ पर आपको लद्दाख ऊपर वाला जो एरिया है हमारा गिलगित बल्तिस्तान, यहाँ से लेकर यहाँ नॉर्थ ईस्ट में जा रहे, जा रहा है। ओके, उसके बाद नीचे आते हैं तो आपका ये येलो कलर में जो आपको दिखाई दे रहा है, ये आपके नॉर्थन प्लेन्स वाला एरिया शुरू हो जाएगा। ओके, उसके बाद ये वाला जो एरिया है, इस वाले एरिया को देखो, ये जो एरिया जिसके तीनों तरफ समंदर है, ये आपका कौन सा एरिया होगा, ये आपका होगा पेनिनसुलर प्लेट्यू। और इसी पेनिनसुलर प्लेट्यू में जो समंदर के साथ लगते हुए जो ये जो कोस्टल एरियाज हैं, इनको कोस्टल प्लेन्स बोलेंगे। ओके, ईस्ट वाली साइड ईस्टर्न कोस्टल प्लेन और वेस्ट वाली साइड वेस्टर्न कोस्टल प्लेन्स।
ओके, और यहाँ पर इसी के साथ साथ आपको यहाँ पर क्या दिखाई देगा, यहाँ पर आपको दिखाई देगा द ग्रेट इंडियन डेजर्ट। उसके अलावा Andaman and Nicobar island groups, Lakshadweep island groups, तो ये भी आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो ये है इंडिया की फिजिकल डिवीजन। हमने पॉलिटिकल डिवीजन जब पढ़ी थी वहाँ पर हमने क्या देखा था, पॉलिटिकल डिवीजन में हमने देखा था कि भाई किस तरह से अलग-अलग स्टेट्स के अंदर इंडिया को डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो ये देखो, ये पॉलिटिकल मैप है जो हमने खुद बनाया है कि भाई ये यहाँ पे लद्दाख है, जम्मू एंड कश्मीर है, हिमाचल, पंजाब, इस तरह से देखा था। ओके, लेकिन फिजियोग्राफी के अंदर हम देखते हैं कि भाई नेचर, नेचर ने, नेचर ने किस तरह से डिवाइड किया हुआ है इंडिया को। कहानी क्लियर? ओके, आगे बढ़ते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा Himalayan Mountain Ranges. ये वाला ऊपर वाला जो पोर्शन आपको जो भी ये ब्राउन कलर में दिखाई दे रहा है, यहाँ लद्दाख से लेकर ये पूरा कवर करते हुए कहाँ तक, आपकी नॉर्थ ईस्टर्न वाली स्टेट्स तक जाएगा। ओके, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो देखिए, अगर मैं बात करूँ हिमालय की, तो देखिए हिमालय वर्ड का मतलब ही होता है अबोड या हाउस ऑफ स्नो। संस्कृत में इसका मतलब है बर्फ़ का घर, बर्फ़ का आशियाना, यानी जहाँ पे हमेशा बर्फ़ रहती है। ओके, हिमालयाज़ की अगर बात करें तो Himalaya are the highest and longest of all the young mountains of the world. देखो दुनिया में जितने भी यंग माउंटेन्स हैं, ओके, अब यंग माउंटेन हम जियोलॉजिकल पीरियड के हिसाब से बताते हैं, ओके, यानी कि जो रिसेंटली बने होंगे। हालाँकि रिसेंटली तो ये जियोलॉजिकल टाइम पीरियड की बात हो रही है, हमारे लिए तो वो भी लाखों साल पुराना टाइम पीरियड होगा। ओके, लेकिन जितने भी यंग माउंटेन है जिसे दुनिया में, उनमें सबसे यंग कौन से हैं, वो हिमालयाज़ हैं। हाईएस्ट, उनमें सबसे हाईएस्ट और लॉन्गेस्ट आपके हिमालयाज़ आएँगे। ओके, इसी के ऊपर जाकर हम देखते हैं हिमालयाज़ बहुत ऊपर जाकर आता है पामीर। ओके, और पामीर नोट यहाँ पर क्या होता है, देखो ये अगर यहाँ पर मैंने पिक्चर ऐड की हुई, देखो यहाँ पर क्या है ना, जब आप देखो ये आ गए हमारे हिमालयाज़, यहाँ पर आप देख सकते हो ये सेंट्रल एशिया वाला पोर्शन, ये वाला जो शुरू है, यहाँ पर ऊपर बहुत सारे माउंटेन रेंज, ये हिमालयन माउंटेन रेंजेस ये यहाँ पे जाती है, दूसरी सेंट्रल एशिया से आई, आई हुई बहुत सारी माउंटेन रेंजेस यहाँ पर मिलती है और एक नोट जैसी बन जाती है, उसको पामीर नोट बोलते हैं। और ये होती है, इसको रूफ ऑफ द वर्ल्ड भी बोलते हैं। आपने ये याद रखना, पामीर नोट को क्या बोलते हैं, रूफ ऑफ द वर्ल्ड, जो हिमालयाज को सेंट्रल एशियन रेंजेस के साथ कनेक्ट करती है। कहानी क्लियर? देखो इसमें क्या क्या याद रखना भाई, हिमालय का मतलब क्या है, हिमालय का मतलब है अबोर्ड या हो सब सुनो। और हिमालयाज जितने भी यंग माउंटेन्स हैं दुनिया के अंदर, उनमें सबसे हाईएस्ट और सबसे लॉन्गेस्ट है। और पामीर नोट जो है वो क्या काम करती है, हिमालयन रेंजेस को सेंट्रल एशियन रेंजेस के साथ कनेक्ट करती है और पामीर को रूफ ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता है। I hope कहानी क्लियर यहाँ तक। आगे बढ़ते हैं। ओरिजिन एंड डेवलपमेंट में उतना हमें नहीं जाना है, ये रहने तो इसमें जाना ही नहीं है। ओके, इसको छोड़ दो, ये आपके लिए नहीं है, क्योंकि देखो बेसिकली थोड़ा सा मैं आइडिया आपको देता हूँ। बेसिकली आपने अगर कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के बारे में पढ़ा होगा, ओके, आइडिया दे रहा हूँ ये आपको काम, ये यूपीएससी में जब आप पढ़ोगे, स्टेट पीसीएस के लिए पढ़ना होगा वहाँ पर। ओके, देखो यहाँ पर आपको फिर मैं थोड़ी सी एक शॉर्ट स्टोरी बता रहा हूँ। देखो कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी दी थी अल्फ्रेड वैगनर ने। उसने बताया था कि पहले जितने भी कंटिनेंट थे, जितने भी आज हमें कंटिनेंट दिखाई दे रहे हैं, एशिया है, अफ्रीका है, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, पहले ये सब जुड़े हुए थे। ओके, और पूरा का पूरा एक ही कंटिनेंट था, एक सुपर कंटिनेंट था। उस कंटिनेंट को बताते थे पेंजिया। क्या बताते थे? पेंजिया। जब पेंजिया टूटा, पेंजिया टूटा तो पेंजिया टूटने से क्या हो गया, देखो यहाँ पर ये टूट रहा है ना, इस वाली पहली वाली स्लाइड में देखो ये कंटिनेंट्स अलग हो रहे हैं, और ये वाला देख रहे हो ये इंडियन प्लेट जो है ये अलग हो रही है, और ये जा रही है इस तरफ से यूरेशियन प्लेट के साथ, और इसमें देख, जाकर देखो ये इसके साथ टकराएगी, ठीक है, देखना भी, ये देखो ये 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 गई और ये और ये धम करके ये टकरा गई, और जब ये इसके साथ टकराई तो यहाँ पर हिमालयाज जो माउंटेन्स थे वो बन गए। आप ज़रा इस तरह एग्जाम्पल लो, एक कारपेट है, एक कारपेट है या एक पेज देखो, एक पेज है, एक पेज को आपने एक टेबल पे पकड़ा, अब दोनों हाथों से आप उसके दोनों एंड को एक दूसरे की तरफ लेकर आ रहे हो, लेकर आ रहे हो, तो बीच में क्या होगा, वो ऊपर उठेगा ना, ऊपर उठेगा, कुछ इस तरह से यहाँ पर हुआ था। ओके, ये लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट में आपको सुना रहा हूँ। तो इस तरह से हिमालयाज जो माउंटेन्स थे वो बने थे, और यहाँ पर बीच में एक समंदर हुआ करता था टीथियस सी, उसी टीथियस सी के सेडिमेंट्स ऊपर उठे, ओके, उन्होंने हिमालयाज को बनाया। ओके, बीच में जो सी था उसका नाम क्या था, टीथियस सी था। ओके, किसके बीच में था, यूरेशियन प्लेट, जिसके साथ ये टकराया था। कौन सी प्लेट टकराई थी, हमारी इंडियन प्लेट टकराई थी। ओके, तो इस तरह से आप देख सकते हैं, इसको छोड़ो। ओके, तो ये बता रहा कि पहले एक पूरा सुपर कंटिनेंट हुआ करता था पेंजिया, फिर आराम आराम से ये कंटिनेंट्स एक दूसरे से दूर होने शुरू हो गए, दूर होने शुरू हो गए, और इंडियन प्लेट जो है वो जाकर टकराई किसके साथ, आराम आराम से जाकर टकराई वो इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट के साथ टकराई, यानी यूरोप और एशिया का पूरा एक ही प्लेट था, उसके साथ जाकर हमारी इंडियन प्लेट टकराई। इंडियन प्लेट के साथ एक और प्लेट थी, Australian plate, Indo Australia plate उसको बोलते थे। ऑस्ट्रेलियन प्लेट नीचे चली गई और इंडियन प्लेट ऊपर जाकर टकराई और वहाँ पर हिमालयाज बन गए। ठीक है, ओके, अब ये एविडेंसेस में जाने की ज़रूरत नहीं है कि भाई ये हिमालयाज जो है, ये बताया जाता है कि हिमालयाज अभी भी राइज होते, तो बिल्कुल हिमालयाज अभी भी राइज हो रहे हैं। और इसका प्रूफ क्या है, इसका प्रूफ ये है कि भाई बहुत सारे अर्थक्वेक्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। ओके, और जो रिवर्स हैं, रिवर्स अभी यंग हैं, यंग, ये यंग रिवर क्या होते हैं, ओल्ड रिवर क्या होते हैं, ये फिजिकल ज्योग्राफी का टॉपिक है। आप इतना याद रखो, Himalayan rivers are young rivers, Himalayan mountain ranges are young mountain ranges, ये याद रख लेना आप। ओके, उसके बाद इसके हिमालयाज की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, क्या क्या डिवीजन्स हैं, ये हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। ठीक है, I think आज के लिए इतना सा काफ़ी है, बाकी जो होगा उसको हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। इतनी कहानी आज के लिए काफ़ी है। ठीक है, thank you so much.